Hello guys, welcome back. और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Pascal Triangle की। ये Pascal Triangle का सेकंड वीडियो है फ्रेंड्स। पहले वीडियो में हम लोग ने Pascal Triangle का बेसिक कॉन्सेप्ट देखा था एंड एक प्रोग्राम किया था Leetcode पर जिसमें हमें Nth रो प्रिंट करना था, राइट। और दूसरा प्रोग्राम हम लोग करेंगे Pascal Triangle में जिसमें हमें एन रोज प्रिंट करना होगा फ्रेंड्स, राइट। पहले कॉन्सेप्ट को हम लोग समझ लेते हैं। ये जो हम लोग प्रॉब्लम करेंगे इसको हम लोग पैटर्न वाले तरीके से करेंगे। देखिए ये जो दो एलिमेंट हैं ऐड होके ये एलिमेंट बना रहे हैं, राइट। तो आप समझ सकते हो कि जैसे वन और ऊपर के दो एलिमेंट ऐड होके आए टू एंड वन, इस तरीके से पैटर्न बना। तीसरा रो, आई मीन चौथा रो, चौथा रो कैसे बन रहा है, वन लिखा जाएगा, फिर ये फर्स्ट टू एलिमेंट्स ऐड हो रहे हैं और थ्री बन रहा है, फिर ये नेक्स्ट टू ऐड हो रहे हैं, फिर थ्री बन रहा है और वन से क्लोज हो जाएगा। अगला रो कैसे बन रहा है, three plus one four, three plus three six and three plus one four, right, and last में वन। तो समवॉट इस तरीके से हम लोग एन रो जनरेट कर सकते हैं, राइट। सपोज करिए कि अगर एन वन होता है तो सिंपली हम लोग वन रिटर्न कर देंगे। अगर नंबर ऑफ रोज टू होते हैं तो ये वन, ये वन वन, ये चीज़ हम लोग रिटर्न कर देंगे। अगर दो से ज़्यादा होता है तब हम लोग क्या करेंगे, हर नया रो प्रीवियस रो के हेल्प से बनाएंगे। जैसे ये सपोज करिए प्रीवियस रो है, राइट। अब प्रीवियस रो के हेल्प से हम लोग नया रो क्रिएट करेंगे, तो करंट रो क्या होगा, वन होगा, और प्रीवियस रो के दो एलिमेंट को ऐड करके टू वन, राइट। अब ये प्रीवियस रो बन जाएगा, राइट फ्रेंड्स। तो पिछले वाले रो के हेल्प से हम लोग क्या क्रिएट करेंगे, नेक्स्ट रो क्रिएट करेंगे। तो यही कॉन्सेप्ट हम लोग फॉलो करेंगे और इसी को यूज़ करके हम लोग ये प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। तो डायरेक्टली हम लोग Leetcode पे चलते हैं और वहीं पर कोड करते हैं। तो कुछ चीज़ें इस प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग करनी पड़ेंगी, जैसे हमें इस फंक्शन से लिस्ट ऑफ लिस्ट रिटर्न करना है, तो ये बना लेते हैं लिस्ट ऑफ लिस्ट जो होगा इंटीजर का, इसका नाम देते हैं ए आर आर और लिखते हैं न्यू लिंक लिस्ट या एरे लिस्ट, जो आपकी प्रेफरेंस हो, राइट। और यहाँ पर लिखते हैं लिस्ट इंटीजर। यहाँ पर देखिएगा फ्रेंड्स, लिंक लिस्ट के बाद यहाँ लिस्ट मैंने यूज़ किया है, लिंक लिस्ट नहीं। अगर आप लिंक लिस्ट यूज़ कर दोगे तो एरर आ जाएगा, राइट। अब यहाँ पर लिखते हैं if num rows double equal to one, अगर वन है तो क्या करेंगे, ए आर आर में बेसिकली वन ऐड करेंगे, ऐड, और हमें एक नया लिस्ट ऐड करना पड़ेगा जिसमें वन हो। तो यहाँ लिखते हैं न्यू लिंक्ड लिस्ट, अगर आपको ये कलेक्शन फ्रेमवर्क समझने में दिक्कत आ रही है तो आपको पहले थोड़ा सा कलेक्शन फ्रेमवर्क पढ़ना पड़ेगा, राइट। नहीं तो अभी के लिए इसको आप इग्नोर कर सकते हो और पूरा सोल्यूशन देखो, राइट। और जब लिंक लिस्ट आपको पढ़ लोगे तो और बेहतर तरीके से समझ पाओगे फ्रेंड्स। और फिर यहाँ एक एलिमेंट ऐड करना है तो लिखते हैं एरेज एज लिस्ट और इसमें वन लिख के ऐड कर देते हैं, राइट। और इसको एरे को रिटर्न कर देते हैं। अगर वन नहीं है, वन से बड़ा है, तब हम लोग को दूसरे तरीके से डील करना पड़ेगा, ठीक है। तब क्या करेंगे, तब हम डायरेक्टली पहले ए आर आर ये लाइन कॉपी कर लेते हैं, क्योंकि ये पहला रो तो हमें ऐसा करना ही पड़ेगा, राइट। फिर लिस्ट बनाते हैं इंटीजर का और इसमें सेकंड वाले रो को रख लेते हैं, ठीक है, और उसका नाम देते हैं प्रीवियस। प्रीवियस इसलिए देते हैं फ्रेंड्स ताकि हम इसी रो के हेल्प से नेक्स्ट रो बनाएंगे। प्रीवियस और यहाँ लिखते हैं न्यू लिंक्ड लिस्ट और यहाँ लिखते हैं एरेज एज लिस्ट और यहाँ पर वन कॉमा वन पास कर देते हैं। इन दो लाइनों को मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए पहले वाले में क्या किया गया, एक लिस्ट बनाया गया और उसमें वन रख के मेन लिंक लिस्ट में ऐड कर दिया गया। सेकंड वाले रो में एक और लिस्ट बनाया गया जिसमें वन एंड वन को रख के क्या क्या कर दिया गया, लिस्ट में ऐड कर दिया गया, राइट। सिंपल। अगर यहाँ तक आप आ गए फ्रेंड्स तो आगे तो बहुत ही आसान है। यहाँ थोड़ा सा लिंक लिस्ट का यूज़ हो रहा है, इसकी वजह से थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जा रहा है। अगर सिंपल एरे वगैरह का यूज़ होता तो समझना थोड़ा और आसान होता, लेकिन अगर आप लिंक लिस्ट वगैरह पढ़ लोगे तो आगे बहुत ही यूज़फुल होगा, ठीक है। तो आप कलेक्शन फ्रेमवर्क को इग्नोर नहीं कर सकते। तो कलेक्शन फ्रेमवर्क आप थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करते जाओ और क्लियर हो जाएगा। इसको एरे में ऐड करते हैं और इसको करते हैं ऐड और प्रीवियस, राइट। अब यहाँ एक फॉर लूप चलाते हैं simple, I equal to three, क्योंकि फर्स्ट के दो रो तो हमने ऑलरेडी ऐड कर दिए। I less than equal to num rows and I plus plus, right. फिर से लिस्ट बनाते हैं इंटीजर और इसका नाम रख देते हैं नेक्स्ट, राइट। ये प्रीवियस रो जस्ट प्रीवियस वाला डिटरमाइन कर रहा है और नेक्स्ट रो प्रीवियस की हेल्प से हम लोग बनाएंगे। तो यहाँ मैं लिखता हूँ न्यू लिंक्ड लिस्ट, राइट, और सिंपली इसमें क्या कर देता हूँ, नेक्स्ट में ऐड कर देता हूँ क्या, वन, क्योंकि हर नेक्स्ट रो में हमें वन तो ऐड करना ही था, राइट। जैसे कि यहाँ पर मैं थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ।
देखिए फ्रेंड, जैसे वन टू वन था तो नेक्स्ट रो जो बनाना था ये क्या है, ये मान लीजिए प्रीवियस रो है, तो इसमें ये दो एलिमेंट्स ऐड हो गए, लेकिन वन वन तो आएगा ही, फिर क्या आएगा थ्री, देन ये दोनों एलिमेंट ऐड होंगे थ्री और फिर वन तो आएगा ही। तो ये वन स्टार्टिंग वाला और एंडिंग वाला वन हमें खुद ऐड करना पड़ेगा, राइट। और ये दोनों बाकी कंप्यूटेशन से हम लोग निकालेंगे। तो स्टार्टिंग वाला वन ऐड कर दिया। अब लूप चलाते हैं, I N T J equal to zero, J less than previous का size, previous size, right, minus one. Minus one इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम दो दो एलिमेंट सेलेक्ट कर रहे हैं, राइट। जे प्लस प्लस, और यहाँ पर आते हैं I N T let's say value equal to previous dot get dot J plus previous dot get dot J plus one, right. J और जे प्लस वन दोनों की वैल्यू लेंगे, ऐड करेंगे और उसको ऐड करने के बाद क्या करेंगे, नेक्स्ट में ऐड कर देंगे। बहुत ही सिंपल, राइट। ऐड कर दिए और इस लूप से बाहर आने के बाद क्या कर सकते हैं हम लोग, हम लोग नेक्स्ट में एक और ऐड करेंगे, वन को फिर से ऐड करेंगे, राइट। अब क्या करेंगे, इसको मेन एरे में ऐड कर देते हैं, A R R add next, right. अब नेक्स्ट को प्रीवियस बना देते हैं ताकि अगली बार जब नेक्स्ट रो कंप्यूट होगा तो ये नेक्स्ट रो यूज होगा नेक्स्ट रो बनाने के लिए, राइट। तो यहाँ लिखते हैं previous equal to next and last में ए आर आर को रिटर्न कर देते हैं। इसको रन करके देखते हैं। इस इनपुट के लिए तो सही आउटपुट आ रहा है। अब सबमिट करके देखते हैं। परफेक्ट, तो हमारा जो सोल्यूशन है वो जीरो मिली सेकेंड ले रहा है और हंड्रेड परसेंट फास्टर है, राइट। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये प्रॉब्लम हम लोग सॉल्व कर सकते हैं Pascal Triangle का। और इस क्वेश्चन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप कॉन्सेप्ट को समझिए और फिर खुद से ट्राई करिए इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन देने का, राइट। फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। ऐसे और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much for watching.